चलिए जुड़ जाइए फटाफट सब लोग, है ना। ठीक है, आवाज़ वगैरह सब क्लियर? मैं भी जो है अपने फ़ोन में चेक कर लेता हूँ और उसके बाद आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं ना। ठीक है, आज क्या देखेंगे हम लोग? डिफेक्ट हम लोग देख चुके थे, यानी कि क्या समस्याएं आती हैं वेल्डिंग करते समय, ये हम लोग देख चुके थे। कल हमने चर्चा भी कर दी थी कि आज हम लोग, एक बच्चे ने कहा था कि सर ये डिफेक्ट जानेंगे कैसे, ये डिफेक्ट हमको पता कैसे चलेंगे, तो मैंने बताया था कि आपको टेस्टिंग करना पड़ेगा, निरीक्षण करना पड़ेगा। निरीक्षण और परीक्षण दोनों करना पड़ सकता है, यानी कि इंस्पेक्शन भी। Vipin Kumar ji, good evening Vipin Kumar, ये नया कमेंट आया है। चलिए, तो इंस्पेक्शन क्या है? इंस्पेक्शन आपको जो है निरीक्षण करना पड़ सकता है वेल्डिंग का, और साथ में परीक्षण भी करना पड़ सकता है, टेस्टिंग भी करनी पड़ सकती है। तो आज की क्लास अगर हम लोग इंस्पेक्शन और टेस्टिंग को स्टार्ट करें, हाँ दिव्य ज्योति जी, आज की क्लास हम लोग स्टार्ट करें उससे पहले आपको थोड़ा सा एक मैं क्लासिफिकेशन समझाने की कोशिश करूंगा कि आखिर इंस्पेक्शन है क्या और ये किस कैटेगरी में कितने कितने प्रकार की ये होते हैं। ठीक, बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ से आप पूछे जाते हैं। इंस्पेक्शन, ठीक है, इंस्पेक्शन को कुछ लोग टेस्टिंग के नाम से भी पढ़ते हैं। इसको हिंदी में क्या बोलते हैं? निरीक्षण एंड परीक्षण, निरीक्षण और परीक्षण। ठीक है, क्या है ये? निरीक्षण और परीक्षण है। कॉल मी इसरो जी, हेलो। तो क्या है इंस्पेक्शन और टेस्टिंग? अब ये जो इंस्पेक्शन और टेस्टिंग क्या है, ये क्या करता है? फॉल्ट को आइडेंटिफाई करता है ना। आपने वेल्डिंग किया, वेल्डिंग में जो भी दोष होगा, इसके पहले जो हम लोगों ने दोष पढ़ा था, दोष अलग अलग प्रकार के हो सकते हैं, इंटरनल हो सकते हैं, एक्सटर्नल हो सकते हैं। जो बीच से देख रहा है उसको समझ में नहीं आएगा। फर्स्ट से क्लास देखिएगा, ठीक है। तो ये क्या है कि फॉल्ट को जो है आइडेंटिफाई करता है। आपने वेल्डिंग कर दी, वेल्डिंग में कहाँ पे फॉल्ट है उसको जो है क्या करेगा, ये बता के देगा। कौन? इंस्पेक्शन। इसके लिए आप क्या करते हैं, इंस्पेक्शन करते हैं, यानी कि टेस्टिंग करते हैं। साथ ही जो welder है, जो वेल्डिंग कर रहा है, उसकी कितनी योग्यता है, वो कितना कुशल है, कितना बढ़िया काम कर रहा है, अगर आपको ये चेक करना होगा तो आप क्या करेंगे, इंस्पेक्शन और टेस्टिंग करेंगे। क्लियर हुआ इतनी बात? बफरिंग हो रही है क्या? हाँ, बफरिंग नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, नेटवर्क का इशू होगा। तो क्या है, आइडेंटिफाई फॉल्ट, फॉल्ट का जो है क्या करता है, पता लगाता है, का पता लगाते हैं। किससे? इंस्पेक्शन और टेस्टिंग से फॉल्ट का पता लगाते हैं। साथ ही क्या करते हैं, welder की कार्यकुशलता भी ज्ञात करते हैं इसी से, ठीक है। अगर किसी welder को कितना बढ़िया वो काम कर रहा है ये आपको चेक करना है। हेलो कॉल मी इसरो जी। तो ये क्या है, आप क्या करेंगे, टेस्टिंग करेंगे, यानी कि इंस्पेक्शन करेंगे। अब इंस्पेक्शन और टेस्टिंग अलग अलग है। ये बेसिकली जो है एक ही जो है चरण के सारे परिणाम निकल के आते हैं, जहां पे हम लोग टेस्टिंग करते हैं। जब हमारी इंस्पेक्शन से हमारा काम नहीं बनता है, जब निरीक्षण से हमारा काम नहीं बनता है, तब हमको परीक्षण करना पड़ता है। निरीक्षण का मतलब ये है कि आप जो है जा करके आराम से देख लीजिए कि अच्छा सब कुछ ठीक चल रहा है, हाँ ठीक है। नहीं हुआ आपका इससे काम, तब आप परीक्षण करेंगे, तब उसको मटेरियल को लेकर के हाथ में टेस्ट करेंगे, चेक करेंगे कि यार कैसा काम किया है ये। अब इसको हम लोग अच्छे से समझेंगे। तो क्वालिटी ऑफ welder यानी कि welder की कार्यकुशलता, यानी कि quality of welder, quality of welder, ठीक है। और साथ में quality of joint, quality of joint भी हम लोग क्या करते हैं डियर, पता करते हैं। तो यही मकसद होता है कुल मिला के इंस्पेक्शन और टेस्टिंग पढ़ने का भी और इंस्पेक्शन और टेस्टिंग करने का भी, ठीक है, क्लियर है। चलिए, इंस्पेक्शन अगर आपका बढ़िया होगा तो ज्वाइंट आपका विश्वसनीय होगा, है ना। कहने का मतलब यह है कि अगर आपके ऊपर कोई क्रेन लगी हुई है, ठीक है, और कोई व्यक्ति है, मान के चलिए कि रामलाल कोई व्यक्ति है, हमारे यहाँ बच्चे पढ़ भी रहे हैं रामलाल नाम के, मान के चलिए कि उनको वेल्डिंग नहीं आती, आती है, ठीक है, बुरा मत मानिएगा आप देख रहे हैं तो, मुझे एग्जाम्पल याद नहीं। मान लीजिए मोहन कोई व्यक्ति है, उसे वेल्डिंग नहीं बन रही है, उसने जो है किसी तरह वेल्डिंग करके आपके सामने जो है क्रेन ऊपर लटका दिया, तो क्या आप उसके नीचे जाके खड़े होंगे? नहीं, आपको डर लगे रहेगा ना कि कहीं ऐसा ना हो कि कैसा वेल्डिंग किया है ये, हमारे ऊपर ना गिर जाए और मैं जो है वो चोटिल हो जाऊं, मैं गंभीर रूप से घायल हो जाऊं। तो आपको जो है इसरो का previous year question paper app में है सर जी, हाँ बिल्कुल है, ठीक है। तो ये क्या है, आपको क्वालिटी ऑफ जॉइंट हो गया। और इंस्पेक्शन और टेस्टिंग से ही क्या करते हैं आप, विश्वसनीयता को एश्योर करते हैं, विश्वसनीयता, ठीक है। विश्वसनीयता भी जो है आपकी इंस्पेक्शन या टेस्टिंग से हम लोग क्या करते हैं, प्राप्त करते हैं। ठीक है, तो इसका मकसद और ये क्यों करते हैं, ये चीजें तो समझ में आ रही है ना कि हम लोग क्यों करते हैं, है ना। इससे क्या होता है, ज्वाइंट की विश्वसनीयता बनती है, हमको ये भरोसा हो जाता है कि हमने भाई टेस्ट कर लिया है, जांच लिया है, परख लिया है। अगर मैं अभी कोई कार बना दूं, वेल्डिंग करके जोड़ दूं, आप उस पर चलोगे नहीं चलोगे बिना टेस्ट किए? आप उसको पहले हाथ से देखोगे दबा दबा के, है ना। कोई सामान आप लेके जाते हो तो पहले उसको मोड़ के तोड़ के हर चीज़ से देखते हो उसको, तब आपको भरोसा हो पाता है कि अच्छा ठीक है, अब मैं इस पर बैठ के चल सकता हूँ। तो टेस्टिंग और इंस्पेक्शन, निरीक्षण और टेस्टिंग करने के बाद ही हमको ये भरोसा हो पाता है, विश्वास हो पाता है कि अब ये सामान जो है हमारा पूरी तरह से मजबूत है और ये काम करने के योग्य हो गया है। ठीक है, क्लियर है यहाँ तक? किसी को कोई दिक्कत? अब इंस्पेक्शन के बारे में अगर हम लोग बात करें, इंस्पेक्शन और टेस्टिंग में क्या अंतर है, तो इंस्पेक्शन क्या है, इंस्पेक्शन हमेशा विजुअल तरीके से की जाती है। मैंने अभी उदाहरण बताया था स्टार्टिंग में कि अगर जैसे मान के चलिए कि आपके यहाँ मकान बन रहा है, घर बन रहा है, मिस्त्री बना रहे हैं, लेबर काम कर रहे हैं, आप जाते हैं वहाँ पे खड़े होते हैं, पूरा यहाँ से आगे से पीछे तक देखते हैं और चले आते हैं, वो क्या हो जाएगा, इंस्पेक्शन हो जाएगा। अब कोई दीवार जो है वो खड़ी कर दी गई है, उस दीवार पे एक ईंट को जो है आप ऐसे हाथ से मार के चेक कर रहे हैं कि भाई कितनी मजबूत है, वो क्या हो जाएगा, वो टेस्टिंग हो जाएगा। क्लियर है? उदाहरण हो सकता है कि उतना सटीक नहीं बैठ पा रहा होगा, बट इंस्पेक्शन का मतलब यही है, निरीक्षण का मतलब यही है कि इंस्पेक्शन सदैव क्या किया जाता है, विजुअल किया जाता है। इंस्पेक्शन विजुअल, विजुअल का मतलब होता है दृश्य, यानी कि देख करके विजुअल किया जाता है। ठीक है, इसमें क्या करते हैं हम लोग, आंखों से देख करके। तो आप ये बताइए इंस्पेक्शन में आप कैसे दोष का पता लगा पाएंगे? इंस्पेक्शन जो है वो आंख से देख के यूज आप कर रहे हैं, आंख से देख के निरीक्षण कर रहे हैं। तो आंख से देखने वाला जो दोष था वो कौन सा था, बाह्य दोष था, एक्सटर्नल डिफेक्ट था। तो सारे एक्सटर्नल डिफेक्ट आप किससे पता करेंगे, इंस्पेक्शन से पता करेंगे। ठीक है, क्लियर है? चलिए अब इंस्पेक्शन, जैसे मान के चलिए आप इंस्पेक्शन करने गए, आपकी वर्कशॉप है, आपको सुपरवाइजर बना दिया गया welder का, आप जाएंगे तो इंस्पेक्शन कैसे करेंगे, उनके तीन चरण होते हैं, तीन स्टेप बताए गए हैं कि कैसे कैसे आप करेंगे। मकान आपका बन रहा है तो सबसे पहले क्या करेंगे, मकान बनना शुरू नहीं हुआ है उसके पहले आप जाएंगे, एक बार मुआयना करेंगे, जमीन कैसी है, यहाँ की मिट्टी कैसी है, ईंट आ गया है सही से या नहीं, ईंट प्रॉपर है या नहीं, आपका जो सैंड है, सीमेंट है, वो सब ठीक ठाक है या नहीं। तो ये क्या है, बिल्डिंग बनने से पहले का निरीक्षण हो गया। उसी प्रकार से जब welder आप वेल्डिंग कर रहे होते हैं, इसके क्या है, तीन स्टेप होते हैं। तीन स्टेप होते हैं किसके, इंस्पेक्शन के, यानी कि निरीक्षण के। ठीक है, निरीक्षण के तीन स्टेप होते हैं। एक क्या होता है, वेल्डिंग करने से पहले, वेल्डिंग स्टार्ट होने से पहले, होने से पहले, यानी कि बिफोर वेल्डिंग स्टार्ट, है ना, बिफोर वेल्डिंग, जब वेल्डिंग आपकी स्टार्ट नहीं हुई है उससे पहले आप जो इंस्पेक्शन करेंगे वो एक चरण हो जाएगा। दूसरा चरण आपका क्या हो जाएगा, ड्यूरिंग वेल्डिंग। ड्यूरिंग वेल्डिंग का मतलब क्या है, वेल्डिंग के दौरान, वेल्डिंग के दौरान, यानी कि जिस समय वेल्डिंग हो रही है उस समय आप जो जो चीजें चेक करेंगे वो क्या कहलाएगा आपका, वो कहलाएगा आपका वेल्डिंग के दौरान का निरीक्षण, है ना। वेल्डिंग से पहले यानी कि वेल्डिंग शुरुआत नहीं हुआ है, welder सारा सामान ले आके बैठ गया है, ठीक है। अब आप उसका जा करके चेक करेंगे कि सब कुछ ठीक ठाक है या नहीं, कितना मशीन हमको चाहिए, क्या इलेक्ट्रोड चाहिए, कितना मोटा प्लेट है, उस हिसाब से कितना हम लोग लेंगे थिकनेस, ये सारी चीजें, ठीक है, क्लियर हो गया। चलिए उसके बाद थर्ड नंबर पे आपका क्या है, वेल्डिंग के बाद, आफ्टर वेल्डिंग, आफ्टर वेल्डिंग यानी कि वेल्डिंग के बाद, वेल्डिंग के बाद, हाँ बिल्कुल Chandramohan, after welding, before welding. अच्छा, इस एक बात को अगर मैं बहुत ही शॉर्ट तरीके से समझाने की कोशिश करूं, अभी बारी बारी से हम लोग इस पे आएंगे कि इस दौरान में हम लोग करते क्या हैं, क्या क्या काम करते हैं, कैसे जानेंगे आप कि वेल्डिंग के पहले आपको क्या चेक करना है। मैं थोड़ी सी आपको एक चीज बताता हूं, सिर्फ आप इंस्पेक्शन को याद रखिए, सिर्फ आप इंस्पेक्शन को ध्यान रखिए, सिर्फ आप इंस्पेक्शन को ध्यान में रखिए, मैं आपको बहुत ही काम की चीज बता रहा हूं। देखिए अब जो मैं क्लासिफिकेशन आपको बताऊंगा वो क्लासिफिकेशन आपको, हाँ ठीक है, बहुत ध्यान से ध्यान देना है, ठीक है। देखिए इंस्पेक्शन क्या हुआ, इंस्पेक्शन के तीन चरण होंगे, ध्यान से देखिएगा। इंस्पेक्शन के कितने चरण होंगे डियर, तीन चरण होंगे, ठीक है। इंस्पेक्शन के तीन चरण होंगे, कौन सा, एक क्या होगा, वेल्डिंग के पहले, यानी कि बिफोर वेल्डिंग हो गया ये, है ना, बिल्कुल ये बिफोर वेल्डिंग हो गया। और ये क्या हो जाएगा, वेल्डिंग के दौरान हो गया, है ना, यानी कि ड्यूरिंग वेल्डिंग, ड्यूरिंग वेल्डिंग, है ना, ये वेल्डिंग के दौरान हो गया। और थर्ड क्या होता है, आफ्टर वेल्डिंग, आफ्टर वेल्डिंग, है ना, यानी कि वेल्डिंग के बाद। इसको अगर हम लोग हिंदी में लिखें तो क्या हो जाएगा, वेल्डिंग के बाद। क्लियर हुई इतनी बात? हाँ, इतनी बात क्लियर हुई क्या? अब देखिए वेल्डिंग के पहले आप क्या करेंगे, आप लोग चेक कर लेंगे। वैसे जैसे आपका घर बनना स्टार्ट होता है तो आप लोग क्या क्या जाके चेक करते हैं, अभी हम लोग देखेंगे कि इसमें हम लोग क्या करेंगे, ठीक है। लेकिन ये क्लासिफिकेशन आपको जो है जानना बहुत जरूरी है कि कौन सा क्या होता है। वेल्डिंग के दौरान यानी कि जब वेल्डिंग हो रही होती है उस समय आपको कौन कौन सी चीजें ध्यान में देना है, इसके बारे में अभी हम चर्चा करेंगे। अब देखिए आफ्टर वेल्डिंग, वेल्डिंग कंप्लीट नहीं हुई है तब तक तो चीज़ों को आप सुधार सकते हैं, है ना। जैसे कोई welder सही से काम नहीं कर रहा है, इलेक्ट्रोड का थिकनेस मोटा ले लिया है, तो आप उसको तुरंत डांटेंगे, अरे ये क्या कर रहे हो तुम, इलेक्ट्रोड का थिकनेस जो है वो ज़्यादा मोटा है, पतला इलेक्ट्रोड लो। कहीं पर डिस्टॉर्शन हो रहा है, जिग फिक्सर सही से पकड़ाव नहीं बनाया है, कसा नहीं है, आर्क वेल्डिंग का करंट जो है वो कम ज़्यादा है, तो आप तो उसी समय बोल दोगे। लेकिन आपकी जॉब जो है वो क्या हुई, बन के तैयार हो गई, आपका प्लेट जो है वो बन के तैयार हो चुका है। और उस समय क्या करेंगे, आफ्टर वेल्डिंग आप करेंगे, आफ्टर वेल्डिंग के बाद जो इंस्पेक्शन करेंगे वो इंस्पेक्शन आपका क्या बदल जाएगा, टेस्टिंग में बदल जाएगा, टेस्टिंग में बदल जाएगा। क्लियर हुआ? क्या हो जाएगा डियर, वो टेस्टिंग में बदल जाएगा, ठीक है, बिल्कुल। और ये टेस्टिंग क्या होता है, टेस्टिंग से ही हम लोग बाद में हमारा प्रोडक्ट बन के तैयार हो गया है, कोई जॉइंट बन गया है, उसको हम लोग तोड़ के, बिना तोड़े, है ना, उसकी मजबूती का, स्ट्रेंथ का निर्धारण करते हैं और यहीं से हमको विश्वसनीयता मिलती है, ठीक है, यहीं से हमको विश्वास हो पाता है। तो ये क्या होता है, टेस्टिंग में बदल जाता है। अब टेस्टिंग क्या करते हैं हम लोग, टेस्टिंग कैसे करते हैं, टेस्टिंग के भी जो है आप अलग अलग मेथड देखेंगे। अलग अलग मेथड क्या देखेंगे, अगर टेस्टिंग आपकी तोड़ फोड़ करके की जा रही है, बिना तोड़ फोड़ की की जा रही है, और कभी कभी टूट फूट हो भी जाती है, नहीं भी हो जाती है, ठीक है, हाँ ठीक है, तो क्या हो जाएगा, नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट, ठीक है, नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट। उसके बाद सेमी डिस्ट्रक्टिव टेस्ट, उसके बाद क्या हो जाता है, डिस्ट्रक्टिव टेस्ट। ये तीन प्रकार के टेस्टिंग फिर निकल के आती हैं। अगर आप टेस्टिंग कर रहे हैं और उस टेस्टिंग के दौरान मटेरियल में किसी प्रकार की टूट फूट नहीं होती है और मटेरियल आप फिर से यूज कर लेते हैं, तो वो किस श्रेणी में चला जाएगा, वो नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट में चला जाएगा। क्लियर इतनी बात। और कभी कभी क्या होता है कि कुछ मटेरियल जो है वो यूज में आ भी सकते हैं, नहीं भी आ सकते हैं, तो वो सेमी डिस्ट्रक्टिव चला जाएगा, ठीक है, वो बीच का पार्ट हो जाएगा। और डिस्ट्रक्टिव में क्या हो जाता है, पूरी तरह से मटेरियल आपका वर्क पीस जो आप टेस्ट कर रहे हैं, जिसका परीक्षण लेके कर रहे हैं, वो खराब हो जाएगा, ठीक है। जैसे 100 पीस किसी welder ने बनाया, आप 3 से 4 पीस आपने उठाया और आपको एक आंकड़ा हो गया कि 3-4 पीस 4 पीस हमने किया, इसमें से एक खराब हो गया, हमने 10 पीस का टेस्टिंग किया, एक खराब हुआ, तो मतलब 100 पीस में क्या हो जाएगा, ज़्यादा से ज़्यादा 10 खराब होगा। ऐसे आंकड़ा लगाया जाता है, ऐसे अंदाजा लगाया जाता है। समझ में आ रही है चीज़ें? तो ये क्या हो जाएगा, डिस्ट्रक्टिव टेस्ट हो जाएगा, ठीक है। अब ये जो नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट है ये भी अलग प्रकार से बंट जाता है। देखिए, इसीलिए मैं बताया हूं कि ये आपको समझना ही पड़ेगा। ये नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट जो है वो फिर से आपका दो टाइप में बट जाता है, ठीक है। इस क्लासिफिकेशन को समझिएगा बहुत ध्यान से। एक क्या होता है, कॉमन मेथड, ठीक है। एक क्या होता है डियर, स्पेशल मेथड, ठीक है। एक क्या होता है कॉमन मेथड, एक क्या होता है स्पेशल मेथड। आगे भी क्या होता है, वर्कशॉप होता है, लैब होता है, वहां नहीं जाना है, वो सब एक साथ बता देंगे। बट यहां तक की जो क्लासिफिकेशन है, कोई कुछ बोल नहीं रहा है, फंस गई क्या क्लास? एक दिन में बहुत ज्यादा पढ़ा ले गया कोई, बाद में पता चला कि <laughs> क्लास ही नहीं हुई। चलिए चल रहा है, सही है। तो ये क्या हो जाएगा, कॉमन मेथड हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा, स्पेशल। ये नॉन डिस्ट्रक्टिव की बात है, यानी कि गैर टूट फूट वाला, नॉन अभंजनात्मक टेस्ट इसको बोलते हैं, ठीक है, परीक्षण, ठीक है, अर्धभंजनात्मक परीक्षण। अंग्रेजी लिखिएगा जरूर, नहीं धोखा खा जाएंगे आप एग्जाम में, ठीक है। और क्या है, भंजनात्मक परीक्षण, अगर मैं सही हूं तो कोई करेक्ट कर दीजिएगा, ठीक है। परीक्षण है, ठीक है, टेस्टिंग है तो मतलब परीक्षण है, इंस्पेक्शन है यानी कि निरीक्षण है, ये सब निरीक्षण के ही पार्ट हैं, ठीक है। हाँ चल रही है, ठीक है। हाँ तो ये क्या हो जाएगा, कॉमन मेथड। अब कॉमन मेथड जो होंगी वो कॉमन मेथड तीन होती हैं। कॉमन मेथड का मतलब ये है कि आप नॉन डिस्ट्रक्टिव में कॉमन मेथड ये है कि आप जस्ट गए, आपको सामान तोड़ फोड़ नहीं करना है, तोड़ फोड़ तो आपको स्पेशल में भी नहीं करना है, लेकिन ये वाला क्या है, ये कॉमन मेथड बहुत आसानी से हो जाता है, ठीक है। हाँ समझते हुए चल रहे हैं, ठीक है विपिन जी, है ना। अब ये क्या है कि कॉमन मेथड जो है ये तीन प्रकार का होता है, ये बहुत आसान होता है इसलिए इसको कॉमन बोल दिया गया, इसीलिए इसको बांट दिया गया। बाकी कोई ऐसा कुछ नहीं कि इसमें बहुत बड़ा रॉकेट लगा हुआ है, बस ये है कि स्पेशल मेथड करने के लिए आपको बहुत ज्यादा सामान लेकर के जाना पड़ता है, ठीक है, कुछ कुछ इक्विपमेंट्स लगते हैं, इसलिए इसको स्पेशल मेथड बोल देते हैं। और ये क्या होता है, कॉमन मेथड है। कॉमन का मतलब क्या है, नॉर्मल, सिंपल सा, ठीक है। तो कॉमन मेथड में क्या आ जाएगा, विजुअल आ जाएगा। इसमें 3 होगा और इसमें 5 से 6 होते हैं। बेसिकली अगर 5 आ जाए ऑप्शन में तो 5 क्लिक करिए, 6 आ जाए तो 6, मैक्सिमम टू मैक्सिमम आपको क्लिक करना है 6 तक, ठीक है। अभी वो 6 5 जो भी होते हैं मैं आपको बता दूंगा, अभी मुझको क्लियर नहीं है कि 5 है या 6 है ना। अभी जब हम लोग लिखेंगे 6 होते हैं, ठीक है, 6 होते हैं, 6 लिखिए आप लोग। 6 टेस्ट मैं गिनवा भी सकता हूँ अभी भी, मुझे याद है, हाँ 6 टेस्ट है, ठीक है। तो ये क्या है, कॉमन मेथड 3 होंगे, क्लियर है, हाँ कॉमन मेथड 3 होंगे और स्पेशल मेथड कितने होंगे, 6 होंगे। इस कॉमन मेथड का उदाहरण क्या है, जैसे विजुअल टेस्ट, समझ में आया ना कॉमन मेथड क्यों बोलते हैं। बस आप गए आंख से देख लिए, वो क्या हो जाएगा, नॉन डिस्ट्रक्टिव तो है, आंख से देखने में कोई टूट फूट तो नहीं है, लेकिन ये भी क्या है, विजुअल टेस्ट बहुत आसान हो गया। बस आप गए, जस्ट आपने देख लिया, लेंस लगा के आंख से आपने देख लिया, विजुअल टेस्ट या इसी को दृश्य परीक्षण हिंदी में बोल सकते हैं, दृश्य परीक्षण, ठीक है। उसके बाद ये पहला नंबर हो गया। अगला आपका क्या हो सकता है जो कि आप बहुत आसानी से कर पाएं? अगला आपका क्या हो सकता है जो आप बहुत आसानी से कर पाएं? कॉमन मेथड 3 है, आप कोई बता सकते हैं? हाँ, लीक पेनिट्रेशन नहीं, लीक टेस्ट होता है, ठीक है, लीक टेस्ट होता है, लीक पेनिट्रेशन नहीं होता है, वो डाई पेनिट्रेशन आप उधर जाएंगे, ठीक है। लीक, लीक को हम लोग प्रेशर भी बोलते हैं, ठीक है। लीक का मतलब आप लोग समझ रहे होंगे, लीक करना मतलब कि रिसाव, है ना। रिसाव को वो भी आप बहुत ही कॉमन तरीके से कर लेंगे, है ना। वो भी आप क्या करेंगे, बहुत ही कॉमन तरीके से कर लेंगे। जैसे आप रिसाव सिलेंडर में चेक करते हैं, उसी प्रकार से अगर आपका कोई कंटेनर बना हुआ है तो आप पानी डालेंगे, रिसाव करके लीक पेनिट्रेशन आपका चेक। हाँ, श्याम कुमार जी लेट हो गया है ना, पीछे से आप देखिएगा क्लास, या फिर ठीक है ये ध्यान से देख लीजिए, क्लासिफिकेशन में बता रहा हूँ। तो लीक या प्रेशर हो गया, ठीक है, इसको लीक या प्रेशर बोलेंगे। उसके अलावा एक क्या होता है, स्टेथोस्कोपिक होता है। हम लोग इसके बारे में समझेंगे डिटेल में, स्टेथोस्कोपिक टेस्ट, ठीक है। ये तीन जो है आपके कॉमन मेथड है, बहुत ही आसानी से आप जस्ट गए और आपके हाथों हाथ हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा तामझाम, बहुत ज़्यादा परेशानी नहीं उठानी पड़ती, इसलिए इनको कॉमन बोला गया। और स्पेशल में क्या हो गया, जैसे आपका मैग्नेटिक पार्टिकल टेस्ट हो गया, डाई पेनिट्रेशन टेस्ट हो गया, लिक्विड पेनिट्रेशन टेस्ट के नाम से आप लोग जानते होंगे, है ना। ये सारे टेस्ट, गामा हो गया, अल्ट्रासोनिक हो गया, है ना। हाँ, तो इसमें क्या आ जाएगा आपका, इसमें 6 हो जाएंगे। पहला क्या हो जाएगा, MPT, magnetic particle test. इसका फुल फॉर्म मैं लिख दूं क्या, हो सकता है किसी को दिक्कत हो। मैग्नेटिक पार्टिकल टेस्ट है ना, यानी कि चुंबकीय वाला होता है, ठीक है, चुंबक वाला होता है, ये चुंबकीय परीक्षण ये होता है। ये सिर्फ मैग्नेटिक, अभी हम लोग डिटेल में देखेंगे, ठीक है, कौन किसके लिए होता है। मैग्नेटिक पार्टिकल हो गया, एमपीटी हो गया। उसके बाद डीपीटी होता है, डाई पेनिट्रेशन टेस्ट, एलपीटी भी लिक्विड पेनिट्रेशन टेस्ट भी हो सकता है, ठीक है, डाई पेनिट्रेशन टेस्ट, ठीक है। सर क्लास को थोड़ा पहले करवा दीजिए, क्लास का टाइम मेरे हिसाब से बिल्कुल सही है, सब लोग जुड़ रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। 9 बजे है ना, मैं भी फ्री हो जाता हूँ आराम से। चलिए, उसके बाद हाइड्रोलिक टेस्ट होता है आपका, हाइड्रोलिक टेस्ट, रेडियोग्राफी, रेडियोग्राफी को हम लोग एक्सरे के नाम से बोलते हैं, ठीक है। ये कई बार पूछा भी गया है। ये रेडियोग्राफी टेस्ट हम लोग कैसे करते हैं, दिख रहा है ना यहाँ तक? नहीं दिख रहा है यार, ठीक है। श्याम कुमार नोट्स, हाँ अरे श्याम कुमार जी आप, मैं तो भूल गया था, नोट्स आपने भेजा नहीं मेरे पास ना, नोट्स आप भेज दीजिए, ऐसा मत करिए। रेडियोग्राफी टेस्ट हो गया, इसको हम लोग एक्सरे टेस्ट के नाम से बोलते हैं। गामा टेस्ट हो गया, अल्ट्रासोनिक हो गया, ये सारे भी इसी में आते हैं, ठीक है। 1 2 3 4, हाँ हो तो गया, और क्या हो गया, गामा टेस्ट हो गया और अल्ट्रासोनिक टेस्ट हो गया। तो 6 जो है आपके स्पेशल मेथड हो गए, ठीक है, और ये आपके 3 जो है वो कॉमन मेथड हो गए। इतनी बात क्लियर हुई? ये क्लासिफिकेशन सभी को क्लियर हो जाना चाहिए। इस क्लासिफिकेशन को बहुत ध्यान से आप लोग समझिएगा, क्योंकि कंफ्यूजन नहीं, ठीक है, कंफ्यूजन नहीं चाहिए। मैं पढ़ा रहा हूं तो कोई कंफ्यूजन नहीं चाहिए कि पता चला कि मैं बात कर रहा हूं नॉन डिस्ट्रक्टिव में, कॉमन मेथड पे मैं चल रहा हूं, तो आपको यही नहीं पता रहे कि ये कॉमन मेथड किसके अंतर्गत आता है। कॉमन मेथड में आपको तुरंत पहुंचना है कि आफ्टर वेल्डिंग हम लोग पहुंच चुके हैं, वेल्डिंग कंप्लीट हो चुकी है, हमारा मटेरियल हमारे पास है, उसकी हम लोग टेस्टिंग कर रहे हैं, ठीक है। चंद्रमोहन जी दिख रहा है, ठीक है, ठीक है। इसको रफ कर दें इस क्लासिफिकेशन को। इसके आगे अब हम लोग देखते हैं क्या, वेल्डिंग के पहले आप क्या करेंगे, ठीक है, कौन कौन सी टेस्टिंग आप कर सकते हैं, वेल्डिंग के पहले कौन कौन सा निरीक्षण कर सकते हैं, किन किन बातों का ध्यान रखना है आपको, वेल्डिंग के दौरान आप किन किन बातों का ध्यान रखेंगे, आफ्टर वेल्डिंग। हालांकि स्मार्ट बोर्ड होता तो यहीं पे जो है आपका बहुत आसान हो जाता समझाना। फिर जो है आफ्टर वेल्डिंग के बाद हम लोग जानते ही हैं टेस्टिंग करना है हमको, नॉन डिस्ट्रक्टिव, सेमी डिस्ट्रक्टिव और डिस्ट्रक्टिव, इनके बारे में हम लोग अच्छे से देखेंगे। कॉमन मेथड देखेंगे, स्पेशल मेथड देखेंगे, जो हमको वर्कशॉप में ले जाना होगा, तोड़ फोड़ करना होगा उसको देखेंगे, जो हमको लैब में ले जाना होगा हम उसके बारे में चर्चा करेंगे, ठीक है। क्लियर है ना? ठीक है, तो क्लास थोड़ी सी बड़ी होने वाली है, ये तो भैया क्लियर है, ठीक है। ये हो गया, इलेक्ट्रोड की क्लास हो गई, इलेक्ट्रोड एंड फ्लक्स है ना, इलेक्ट्रोड कोडिफिकेशन, ये सारी क्लासेस थोड़ी सी लंबी होंगी तो पेशेंस बना के रखना है, जल्दबाजी नहीं क्लास में कभी भी, ठीक है। मेरे पास मैसेज मत करिए ऐसा कि सर जल्दी से कोर्स खत्म करिए, इसीलिए मैंने रिकॉर्डेड पुरानी क्लास डाल दी है, अपलोड कर दी है, आप उनको देख सकते हैं, सही है ना। अल्ट्रासोनिक टेस्ट कैसे करते हैं, अभी पहुंच रहे हैं विपिन जी, बहुत आराम से पहुंच रहे हैं, ठीक है, कुछ नहीं छूटेगा, सब क्लियर कर देंगे, बस ये क्लास खत्म होने दीजिए, चैप्टर खत्म हो जाए उसके बाद आप पूछिएगा, कुछ पूछने के लिए बचेगा ही नहीं, ठीक है। तो हम लोग क्या देख लेते हैं, वेल्डिंग से पहले जो है आपको इंस्पेक्शन करना है, जैसे कि इंस्पेक्शन में बताया वेल्डिंग के पहले, वेल्डिंग के दौरान और वेल्डिंग के बाद, है ना। तो बिफोर वेल्डिंग, है ना, यानी कि वेल्डिंग से पहले आप क्या टेस्ट करेंगे, आपके दिमाग में क्या चीजें आती हैं? अगर वेल्डिंग से पहले आपको कोई बोले कि जा करके भाई टेस्ट कर लो, इंस्पेक्शन टेस्टिंग क्या, आप जाके इंस्पेक्शन कर लीजिए, निरीक्षण कर लीजिए, तो आप क्या इंस्पेक्ट करोगे इसमें बताइए। सबसे पहले तो आप welder की योग्यता को देखेंगे ना कि welder योग्य है कि नहीं, सर्टिफिकेट कहीं से लिया है, आईटीआई किया है, कहीं पे एक्सपीरियंस है उसको, कितना उस योग्य है वो, ये सारा चीज़ तो चेक करेंगे ना आप। ठीक है, तो क्या करेंगे हम लोग, जितने भी हमारे पास उपकरण हैं, टूल हो गए, मशीन हो गई, ठीक है, तो इन सब का हम लोग क्या करेंगे, यानी कि उपकरणों का, इक्विपमेंट्स का की जांच करेंगे, ये सब ठीक ठाक काम कर रहे हैं या नहीं, जिस टूल की हमको आवश्यकता है वो हमारे पास है या नहीं, है ना। एनपीसीआईएल का एग्जाम कब तक हो सकता है? थोड़ा सा टाइम लगेगा एनपीसीआईएल के एग्जाम होने में। मैं प्रीवियस हिस्ट्री देखूंगा एनपीसीआईएल का, तो मैं यूट्यूब पे वीडियो बना दूंगा कब तक होगा, अभी मैं कोई कमेंट नहीं करूंगा, ठीक है। चलिए, टूल क्या है अभी मैं बता दूं, मैं एनपीसीआईएल रावत भाटा 2000 शायद 19-18 में कब आया था कोई नोटिफिकेशन, मैं उसमें mechanical से पोस्ट थी, मैं उसमें अप्लाई किया था, उसका आज तक एग्जाम नहीं हुआ, हालांकि अब ज़रूरत भी नहीं है, ठीक है। तो टूल, मशीन, उपकरणों, इन सब की आपको क्या करना है, जांच करना है। उसके बाद आपको welder की योग्यता भी देखना है, welder की योग्यता जांच लेना है कि welder जो है वो हमारा योग्य है या नहीं, ठीक है, welder जो है वो योग्य है या नहीं। और साथ में जो आपका मेटल का थिकनेस है, जितने थिकनेस की आप मेटल लिए हैं वेल्डिंग करने के लिए, उस मेटल की थिकनेस के अनुसार आपका इलेक्ट्रोड का जो डायमीटर है वो बहुत छोटा या बहुत बड़ा तो नहीं है। भाई आप जो है ऐसे लिख सकते हैं, बेस मेटल के थिकनेस के अनुसार इलेक्ट्रोड डाया का चयन चेक करें, है ना। इंस्पेक्शन करने आप गए हैं, चयन करें या चेक करें, वही बात है, ठीक है, चयन करें या चेक करें। उसके बाद आप डिस्टॉर्शन वेल्डिंग के दौरान ना हो उसको रोकने के लिए जिग फिक्सचर है या नहीं, कितने जिग फिक्सचर की जरूरत है, है ना, वो सही से काम कर रहा है या नहीं। अगर वेल्डिंग के दौरान कहीं पे डिस्टॉर्शन होने लगे तो इसको आप लिखेंगे डिस्टॉर्शन को रोकने के लिए के लिए जिग फिक्सचर की जांच, है ना, उनकी जांच करें। कि जांच का मतलब इन the sense कि यही कि कैसा है, ठीक ठाक है, जिसकी ज़रूरत है वो है या नहीं, जितने मात्रा में ज़रूरत है वो है आपके पास या नहीं। सर एनपीसीएल का साइंस कहाँ से पूछता है यार, एनपीसीएल के मैंने एग्जाम शायद दिया नहीं है, साइंस के बारे में मुझे आइडिया नहीं है, देखूंगा, पेपर है प्रीवियस ईयर ना, अब डला हुआ है ऐप पे, मैं देख के बताऊंगा, ठीक है। ठीक है, उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, अलाइनमेंट चेक करेंगे, अलाइनमेंट चेक करेंगे, है ना, कि मटेरियल जो है वो सही अलाइनमेंट में है या नहीं। आपको प्लेट ऐसे वेल्ड करना है, पता चला एक प्लेट ऐसे हो गई, तो पहले वेल्डिंग के पहले तो चेक करेंगे, ऐसा तो नहीं कि वेल्डिंग मार दिया और तब चेक करेंगे, बोलेंगे अरे ये तो टेढ़ा मेढ़ा हो गया, अब इसको सीधा करो तोड़ के। तो पहले ये अलाइनमेंट भी चेक कर लेंगे, है ना, कि कैसा सीधा अलाइनमेंट हो रहा है या नहीं, ठीक है। तो अलाइनमेंट चेक करेंगे, पोलैरिटी को चेक करेंगे। पोलैरिटी यानी कि किस प्रकार का मेटल है, अगर एल्युमिनियम है, लोहा है, ब्रास है, कॉपर है, तो हम लोग कौन से पोलैरिटी का चुनाव करेंगे, है ना, तो पोलैरिटी को ध्यान देंगे, ठीक है। ये आपसे पूछा जा सकता है ये सारे टॉपिक की वेल्डिंग करने से पहले कौन कौन सी चीजें आपको ध्यान में देना है। पोलैरिटी अगर आर्क वेल्डिंग कर रहे हैं तो, और यदि गैस वेल्डिंग कर रहे हैं तो गैस का फ्लेम चेक कर लेंगे कि कौन सा गैस का फ्लेम यूज करना है, इलेक्ट्रोड में फ्लक्स कौन सा चढ़ाना है, ये सारी चीजें जो है हम लोग क्या करेंगे, ज्ञात कर लेंगे, ठीक है। तो ये लिखवाने की जरूरत तो नहीं है ना कि आप नोजल चेक कर लेंगे, ब्लो पाइप चेक कर लेंगे, है ना, नोजल हो गया, ब्लो पाइप हो गया, गैसों का प्रेशर हो गया, है ना, ये सारी चीजें आप क्या करेंगे, चेक कर लेंगे। वेल्डिंग से पहले तो सब चेक करेंगे कि सब कुछ ठीक ठाक है या नहीं, सब कुछ ओके है तो बोलेंगे भैया अच्छा है, सब स्टार्ट कर दो। अब क्या है, वेल्डिंग स्टार्ट हो गई, वेल्डिंग क्या हुई, स्टार्ट हो गई। तो अगला टॉपिक क्या आ जाता है, ड्यूरिंग वेल्डिंग, है ना, यानी कि वेल्डिंग के दौरान। अब ये सेकंड वाले पे हम लोग जंप कर रहे हैं, ठीक है, एक यहाँ था, एक यहाँ था, एक यहाँ था, जिनको भूल रहा होगा उनको बता रहा हूं मैं। अब हम लोग किधर आएंगे, सेकंड नंबर पे आएंगे। अब वेल्डिंग आपने कहा कि भैया ये सब हमने चेक कर लिया, अब welder सर आप जो है वेल्डिंग शुरू कर दीजिए, आप ये बोलेंगे, ठीक है। आप क्या बोलेंगे कि आप वेल्डिंग जो है वो शुरू कर दीजिए। तो सेकंड फिर ऑप्शन आ जाएगा आपका क्या, ड्यूरिंग वेल्डिंग, ड्यूरिंग वेल्डिंग, है ना, यानी वेल्डिंग के दौरान, ठीक है, वेल्डिंग के दौरान। हाँ चंद्रमोहन बिल्कुल क्लियर ना।
आप सब तो बहुत बढ़िया से पढ़े हैं। मैं आप जब क्वेश्चन पूछते हैं और मैं पूछता हूं तो जो रिप्लाई आता है उस हिसाब से तो मुझे लगता है तो इन सब में क्लियर करने में कोई दिक्कत नहीं होगी। बट जो बच्चे नए हैं, देख रहे हैं, अभी स्टार्ट किए हैं, उनको भी बिल्कुल समझते चलना है। कोई डाउट है तो आप बोलिएगा, मैं फिर से कोई क्लास, जैसे आज मैं करवा रहा हूँ कोई क्लास, ठीक है, टेस्टिंग मैं करवा रहा हूँ अभी जो है, हाँ 85, 83, 85 लोग, ठीक है, लाइव हैं, 200 प्लस बच्चे हैं, सब नहीं देख रहे हैं, बाद में कोई देखता है अगर, और अगर 5 से 6 बच्चों से ज़्यादा लोग अगर क्वेरी आती है कि सर ये क्लास हमको फिर से चाहिए, तो मैं फिर से करवा दूंगा लाइव, ठीक है। अब क्या आ जाएंगे हम लोग, ड्यूरिंग वेल्डिंग। वेल्डिंग हो रही है तो वेल्डिंग होने के दौरान आप क्या क्या चीज़ें चेक कर सकते हैं। आप यही आप सोचिए कि वेल्डिंग के दौरान के समय आप क्या क्या कर सकते हैं। सबसे पहली बात तो आप आर्क लेंथ देखेंगे करेक्ट है कि नहीं। अब आर्क लेंथ जो है वो वेल्डिंग के पहले तो आप चेक नहीं कर लोगे क्योंकि वेल्डिंग स्टार्ट नहीं हुई थी, और आर्क कब जनरेट होगी, जब वेल्डिंग शुरू होगी। इसीलिए वेल्डिंग के दौरान जो चेक करेंगे आप क्या करेंगे कि आपकी आर्क लेंथ जो है वो करेक्ट है या नहीं। बहुत लंबी आर्क लेंथ तो नहीं हो गई, बहुत छोटी तो नहीं हो गई, बहुत लंबी हो गई तो आर्क ब्लो होने लगेगा, स्पैटर्स होने लगेंगे, है ना। छोटी हो जाएगी तब भी समस्या हो जाएगी, है ना। तो इन सब चीज़ों के बारे में तो क्लियर था। और साथ में क्या है, इसमें हम लोग क्या देखेंगे वेल्डिंग के दौरान आर्क लेंथ है ना, करेक्ट है या नहीं, ठीक है, आर्क लेंथ जो है आपका करेक्ट है या नहीं। दूसरा क्या देखेंगे, जिस समय वेल्डिंग हो रही होती है उस समय मटेरियल को क्या करते हैं, बिल्कुल बिल्कुल ट्रैवल स्पीड, बिल्कुल arc length, angle of electrode मैं लिखवा ही देता हूं। आप क्या देखेंगे, angle of electrode, angle of electrode, Chandramohan ji बता रहे हैं, बहुत सही। एंगल ऑफ इलेक्ट्रोड यानी कि जो एंगल है इलेक्ट्रोड का, यार बेसिक सी बात है, ये सारी चीजें वेल्डिंग के समय ही तो आप देखोगे कि वेल्डिंग हो रही है, अब एंगल हमारा कैसा ठीक ठाक है कि नहीं, वही तो आप चेक करोगे, वही तो आप जांच करोगे। हाँ, और क्या करोगे, एंगल ऑफ इलेक्ट्रोड सही है या नहीं, ठीक है। उसके बाद में मोशन यानी गति, स्पीड जो भी आप कहें वो ठीक है या नहीं। उसके बाद क्या है, मेटल डिपोजिशन, मेटल डिपोजिशन यानी कि निक्षेपण दर। जो मटेरियल आप पिघला पिघला के डाल रहे हैं तो ऐसा तो नहीं है कि कहीं पे ज्यादा ज्यादा मटेरियल गिर के पिघल जा रहा है, पहुंच जा रहा है, और कहीं पे जो है बहुत कम पहुंच रहा है, है ना। आर्क ब्लो भी बिल्कुल हम लोग आर्क ब्लो भी जो है वो इसी समय चेक करेंगे, और टैक वेल्ड भी हम लोग इसी समय करेंगे, तो ये भी जांच करेंगे, हम लोग चेक करेंगे कि टैक वेल्ड जो है वो आपका सही हो रहा है या नहीं, है ना। तो ये सारी चीजें आप क्या करेंगे, वेल्डिंग के समय ही करेंगे, है ना।
बीड आप मार रहे हैं तो स्लैग आप साफ कर रहे हैं सही से या नहीं, ये भी तो चेक करेंगे चंद्रमोहन जी, ये आप कैसे भूल सकते हैं, है ना। तो क्या है, आप मेटल डिपोजिशन रेट हो गया आपका, साथ में आर्क ब्लो तो नहीं हो रही है, आर्क ब्लो हो रही है या नहीं, ये सारी चीजें आप चेक करोगे ना, ये सब वेल्डिंग के दौरान ही तो होगा। हाँ ठीक है, वही जो आप बीड जो हाँ मतलब कि नेक्स्ट बीड के टाइम स्लैग, वही मैं बताया हूं कि जब आप बीड जो है, छठवां नंबर क्या है, बीड नई आप स्टार्ट कर रहे हैं जब, करने से पहले स्लैग साफ किया गया या नहीं, गया या नहीं, ठीक है। जो स्लैग होता है वो वेल्डिंग स्टार्ट करने से नई बीड आप जब चढ़ा रहे हैं तो स्लैग आपका साफ हुआ या नहीं, ये भी तो आप चेक करोगे, नहीं तो वो स्लैग फिर से अंदर फंस जाएगा और वही स्लैग इंक्लूजन वाली समस्या हो जाएगी, इंटरनल डिफेक्ट वाली, है ना। और टैक वेल्ड जो है वो सही हो रहा है या नहीं, करंट आपका जो है सही सेटिंग है या नहीं, इसमें करंट कम ज़्यादा चाहिए कितना चाहिए, है ना। अगर अंडर कट हो रहा है तो आपको क्या करना है, करंट कम करना है थोड़ा सा। तो हर चीज़ को बैलेंस आपको करना है, ये वेल्डिंग के दौरान ही आपको करना है ना। तो आपको करंट की सेटिंग भी करना है, टैक वेल्ड भी, अगर आप टैक वेल्ड सही है या नहीं, करंट सेटिंग हो गया, ये सारी चीज़ें आप क्या करेंगे, वेल्डिंग के दौरान ही करेंगे, ठीक है। ये सारी चीज़ें आप लोग क्या करेंगे, वेल्डिंग के दौरान ही चेक करेंगे। अब क्या हुआ, आफ्टर वेल्डिंग आप लोग क्या करेंगे, आफ्टर वेल्डिंग वही चीज़ें मैंने बताई कि आफ्टर वेल्डिंग आप कुछ नहीं कर सकते। अब वेल्डिंग हो गई तो आप क्या करोगे ज़्यादा से ज़्यादा, अब आप जांच करने आप जाओगे भी वहाँ पे, इंस्पेक्शन आप करने गए वहाँ पे, वेल्डिंग हो गई तो आप क्या कर लोगे, कुछ नहीं, अब तो मटेरियल जुड़ गया, अब तो पार्ट आपके हाथ में है। इसीलिए हमने बताया था कि जो थर्ड वाला है उसमें आपको टेस्टिंग करनी पड़ती है। फिर माल जो है वो उपभोक्ता के पास जा रहा होता है, कस्टमर के पास जा रहा होता है, तो 100 पीस माल बन के तैयार हो गया इधर वेल्डिंग के बाद, उस 100 पीस में आप 10 पीस उठाएंगे, उसको तोड़ फोड़ के चेक करेंगे, कुछ पीस को देख के चेक कर लेंगे, जो जैसे लायक रहेगा, डिस्ट्रक्टिव रहेगा तो तोड़ के देखेंगे, नॉन डिस्ट्रक्टिव है तो बिना तोड़े देखेंगे, सेमी डिस्ट्रक्टिव रहेगा तो अलग अलग तरीके हैं हमारे, उस टाइप से देखेंगे, ठीक है। तो आफ्टर वेल्डिंग में क्या करेंगे, इसके बाद जो है हम लोग जोड़ों की परख करते हैं। अब वो है वहां पे हम लोग कुछ कर नहीं सकते हैं, मामला हाथ से निकल चुका होता है, ठीक है। इसको रफ करें, इसको रफ कर देते हैं ना।
अब हम लोग क्या करेंगे, आफ्टर वेल्डिंग, है ना, क्लियर सर, बिल्कुल, आफ्टर वेल्डिंग, है ना, यानी कि वेल्डिंग के बाद। तो वेल्डिंग के बाद भैया इंस्पेक्शन नहीं होती, होता है तो सीधे क्या होता है ना, कोई डायलॉग मुझे याद आ रहा था भूल गया। तो वेल्डिंग के बाद जो है इंस्पेक्शन नहीं, सीधे होगा आपका क्या, टेस्टिंग। मैंने बताया ना कि अब तो वेल्डिंग होके माल तो तैयार हो गया, आप इंस्पेक्शन करके आप करोगे क्या, उसमें क्या रोक लोगे आप, अब तो बन चुका है वो, तो आप उसमें बस टेस्टिंग कर सकते हो और आप ये देख सकते हो कि कौन सा मटेरियल हमको बाहर निकालना है, कौन सा भेजना है मार्केट में या कस्टमर को देना है, ठीक है, क्लियर है, ठीक है। तो इसमें क्या करते हैं हम लोग, जोड़ों की परख करते हैं, यानी कि ज्वाइंट की टेस्टिंग करते हैं, ठीक है। सुरक्षा की गारंटी भी हम लोग क्या करते हैं, यहीं से देते हैं। क्लियर है? विपिन कुमार जी लाइक का सिंबल भेज रहे हैं, बिल्कुल, यहाँ पे लाइक का नहीं है, यूट्यूब पे होता है। अगर लाइक अगर आप कर ही रहे हैं तो कुछ अपने दोस्तों को बताइए हमारे चैनल के बारे में, हमारे ऐप के बारे में, हमारे कोर्स के बारे में, मैं कैसा पढ़ा रहा हूँ, जहाँ भी आप जुड़े हैं, ठीक है। हालांकि जो भी बच्चे अब नए जुड़ रहे हैं वो आप लोगों की वजह से ही जुड़ रहे हैं, बिल्कुल, तोड़ फोड़ है, तोड़ फोड़ से बचना है ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है। इसमें क्या करते हैं हम लोग, टेस्टिंग करते हैं, जोड़ों की परख करते हैं ना, ज्वाइंट की टेस्टिंग करते हैं, सुरक्षा की गारंटी यहीं पे दी जाती है। इसके द्वारा हम लोग क्या करते हैं, जैसे स्लैग इंक्लूजन हो गया, अगर अंदर फंसा हुआ है तो हम लोग तोड़ फोड़ के ही चेक करेंगे, है ना, वेल्डिंग के बाद ही चेक करेंगे। फ्यूजन कम हुआ है, पेनिट्रेशन कम हो पाया है, हाँ मजा आ गया चंद्रमोहन जी, बिल्कुल बिल्कुल। <laughs> आज की क्लास में मजा आ गया आपको, इसके पहले नहीं आया। चलिए, ये लिखवाने की जरूरत है क्या इसको? यहीं पे सुरक्षा की गारंटी दी जाती है, है ना, यहीं पे ज्वाइंट की टेस्टिंग की जाती है, ज्वाइंट की टेस्टिंग की जाती है, ठीक है। सुरक्षा की गारंटी आप यहीं से अश्योर करते हैं। जो गारंटी वारंटी दी जाती है ना, तो जब कोई बजाज का पंखा है ना, फैन, जब फैन निकलता है चेकिंग से, क्वालिटी चेक होता है वहां पे, जब टेस्टेड होता है कि ओके, तभी वहां से 2 साल की वारंटी देते हैं भैया आप 2 साल आराम से चलाइए। तो यही मतलब है इसका, ठीक है। तो सुरक्षा की गारंटी यहीं से देते हैं, ठीक है, फाइनल टेस्टिंग के बाद सुरक्षा की गारंटी यहीं से देते हैं, ठीक है, क्लियर है ना। हाँ, यहीं से हम लोग स्ट्रेंथ जांचते हैं, यानी कि हमारा मटेरियल कितना स्ट्रेंथवान है, कितना सामर्थ्य है इसमें, है ना, लिख सकते हैं आप, स्ट्रेंथ की जांच यही प्रोसेस में होती है, ठीक है, यही प्रोसेस में होती है स्ट्रेंथ की जांच, ठीक है। इसमें हम लोग क्या जांचेंगे, स्लैग इंक्लूजन है या क्रैक हो गया है या कम इनकम्प्लीट फ्यूजन हो गया है, है ना, या इनकम्प्लीट पेनिट्रेशन हो गया है। ये पेनिट्रेशन वेनिट्रेशन मुझे बताने की जरूरत नहीं है, ठीक है, मैं बता चुका हूं। फ्यूजन सही हुआ है या नहीं, है ना, साथ में क्रैक है या नहीं हुआ है क्रैक, ये सारी चीजें, ठीक है। ये सारी चीजें हम लोग क्या करेंगे, आफ्टर वेल्डिंग जांचेंगे, और आफ्टर वेल्डिंग में क्या भी करेंगे, वहां पे भी टेस्टिंग करेंगे, ठीक है। अब टेस्टिंग के बारे में तो मैंने आपको बता ही दिया था कि टेस्टिंग, अब इसी के अब आगे अगर हम लोग टेस्टिंग बात करें यहाँ पे, तो टेस्टिंग मैंने आपको बता दिया था कि तीन प्रकार से होगी, एक नॉन डिस्ट्रक्टिव, ठीक है, एक सेमी डिस्ट्रक्टिव, एक क्या होता है डिस्ट्रक्टिव। ये मैंने आपको बताया था कि तीन प्रकार से टेस्टिंग होगी। नॉन डिस्ट्रक्टिव में मैंने आपको बताया था कि तीन कॉमन होते हैं और मैंने 6 शायद गिनवा दिए थे आपको स्पेशल, ठीक है। तो वो 6 आपको स्पेशल याद रखने हैं और 3 आपको क्या रखने हैं, कॉमन याद रखने हैं। अब उन 3 कॉमन को हम लोग डिस्कस करेंगे। पहले तो हम लोग नॉन डिस्ट्रक्टिव के बारे में जानेंगे कि नॉन डिस्ट्रक्टिव क्या है। नॉन डिस्ट्रक्टिव मतलब है कि ऐसा आप टेस्टिंग कर रहे हैं जिसमें कोई तोड़ फोड़ ना हो, सब कुछ आराम से काम हो जाए, बिना लड़ाई झगड़े के, बातों से अगर समस्या का हल निकल जाए तो तोड़ फोड़ की जरूरत नहीं है। तो वो ये कहता है नॉन डिस्ट्रक्टिव, यानी कि गैर भंजनात्मक टेस्ट इसको बोलते हैं ना, हिंदी मैंने लिखवाया है अभी। उसके बाद इसमें भी अलग अलग जो 5 और 3, 6 और 3 है ना, 9 केस हैं, उनको हम लोग पढ़ेंगे, थोड़ा सा लंबा जाएगा ये, ठीक है। उसके बाद सेमी डिस्ट्रक्टिव और डिस्ट्रक्टिव फिर हम लोग देखेंगे। वर्कशॉप में जाना होगा या लैब में जाना होगा, जहां भी जाना होगा वहां आपको ले जाएंगे और आराम से हम लोग टेस्टिंग करेंगे, ठीक है। तो ये टॉपिक यहीं तक था, तो इसलिए जो है आगे न्यू क्लास जो है नए टॉपिक्स हम लोग स्टार्ट करेंगे, ठीक है। नॉन डिस्ट्रक्टिव को जो है हम लोग बिना तोड़े बिना नष्ट किए, इसमें क्या करते हैं हम लोग जॉब को दोबारा यूज भी कर लेते हैं। जब ये टेस्टिंग हम लोग परफॉर्म करते हैं तो जिस मटेरियल पे हम लोग जांचते हैं वो मटेरियल हमारा यूज में आ जाता है, ठीक है। ऐसा नहीं कि उसको फेंक देते हैं, लेकिन इसमें क्या होता है, इन सब में फेंकना पड़ता है मटेरियल को, ठीक है। सेमी डिस्ट्रक्टिव में तो फिर भी जो है रिपेयर हो जाता है, लेकिन डिस्ट्रक्टिव में क्या होता है, भंजनात्मक टेस्ट में क्या होता है, उसको आपको फेंकना ही पड़ता है। बट यहाँ पे आपका वो पीस फिर से यूज किया जा सकता है, ठीक है, बिना तोड़े फोड़े बिना नष्ट किए। चलिए ठीक है, thank you आप सबका जुड़ने के लिए।
चलिए ठीक है, आज की क्लास तो जो है हम लोग यहीं पे रोकते हैं। बाकी कुछ पूछना हो तो ठीक है, कुछ पूछना हो तो आप लोग लाइव में पूछ ही सकते हैं, कमेंट तो पढ़ता ही हूँ, बाकी किसी को आपका कमेंट दिखेगा भी नहीं। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनका मैं नाम नहीं लेता हूँ, बोल देता हूँ, रिप्लाई कर रहा हूँ। ठीक है, विपिन कुमार गुड क्लास है सर, तो फिर प्रमोट करिए, आप लोग प्रमोट क्यों नहीं करते हैं, इतनी कम स्ट्रेंथ क्यों है हमारे चैनल पे, बताइए। चलिए ठीक है, प्रमोट करिए सब लोग, बताइए जहाँ जहाँ भी आप लोग जुड़े हैं, कई सारे ग्रुप में जुड़े हुए हैं सब लोग, मैं सब जानता हूँ। ये जो बच्चे भी कमेंट कर रहे हैं आप लोग, ये सब लोग जुड़े हुए हैं, ठीक है, हर जगह पे। गुड नाइट, आराम से मस्त खाना वाना खा के सो जाइए सब लोग, खाना तो हो गया होगा ना, 10 बज गए हैं, ठीक है। अच्छा, ये जो लोग सोच के ये घुसे होंगे मेरी क्लास में ज्वाइन किए होंगे कि भैया मैं सर्वज्ञाता हूँ, मैं सब कुछ आपको बता दूंगा, तो ये तो गलत सोच के आप आए हो, ठीक है, मेरे पास। ठीक है, जो हमसे नहीं बनेगा मैं देख के फिर अगले दिन आपको बताने की कोशिश करूंगा ना, ऐसा तो नहीं है, मैं भी तो आपसे कुछ सीखूंगा।